तो हाय फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्पेशली assistant professor के लिए है, ठीक है। तो अगर आप पीएचडी qualification रखते हैं, ठीक है, तो ही इस वीडियो को देखें, अदरवाइज आप इस वीडियो को ना देखें, आपका कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। और मैं वैकेंसीज आज छः डिपार्टमेंट में बताऊंगा, ठीक है। एक है I I T I S M Dhanbad, जो सबको जानते हैं, JHARKHAND में एकमात्र आईआईटी है, ठीक है, यहाँ पे वैकेंसी है। दूसरी जो आपका है वह है निफ्ट, ठीक है, हटिया में स्थित है, यहाँ पे वैकेंसीज है। और इसके बाद आपका प्राइवेट है, जैसे कि आपका ये Rajiv Gandhi memorial teachers training college है आपका, ठीक है, यहाँ पे वैकेंसीज है। उसके बाद दिखा देता हूँ आपका, तो एस आर एम यूनिवर्सिटी नाम सुना होगा आपने, ठीक है, यहाँ पे वैकेंसीज है। और इसके साथ ही आपका कुछ रिसर्च वगैरह में है वैकेंसीज, ठीक है। इन सभी का PDF मैं आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं, यहीं से हम लोग शुरू करते हैं लास्ट से ही। तो भारतीय विरासत संस्थान, ठीक है, यहाँ पे वैकेंसीज हैं। और देखिए तो भारतीय विरासत संस्थान अपने नोएडा परिसर में स्थित ए नाइनटीन संस्थागत एरिया सेक्टर 32 नोएडा उत्तर प्रदेश, जो कि भारत सरकार के सांस्कृतिक मंत्रालय के अधीन एक विश्वविद्यालय है। यहाँ पे आपके पीएचडी लेवल पे, हाँ तो देखिए पहला आपका पीएचडी संग्रहालय विज्ञान, इसमें पाँच सीटें हैं। और फिर आपका पीएचडी पुरातत्व विज्ञान, ठीक है, यानी कि आर्कोलॉजी, इसमें आपके छः सीटें हैं। तो अगर आपको अप्लाई करना है तो देखिए तीस दिनों के अंदर यहाँ पे आपको अप्लाई करना होगा। सैलरी मोर देन फिफ्टी के प्लस होगा, ठीक है। आपको इस वेबसाइट पे जाना है, डिटेल में पता कर लेना है। आगे दिखा देता हूँ तो आपका लेवल थर्टीन की वैकेंसी है यहाँ पे। तो देखिए आपका डिपार्टमेंट का नाम है ये वाला, मूल कोशिका विज्ञान एवं पुनर् औषधि विज्ञान संस्थान, मतलब ये थोड़ा सा नाम हो जाता है आपका संस्कृत, ठीक है। जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान एवं नवाचार परिषद, जैव प्रौद्योगिकी विभाग, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं तो आपका सह प्रोफेसर सह अन्वेषक की वैकेंसीज हैं, जो कि वैज्ञानिक लेवल का है, ठीक है, लेवल थर्टीन, इसमें एक सीटें हैं और आपका होना चाहिए अन्वेषक के क्षेत्र में। फिर आपका रीडर सहायक प्रोफेसर सहायक अन्वेषक, और इसमें अभी आपका एक सीट है, टोटल दो सीट्स हैं, ठीक है। डिटेल में आपको अप्लाई करने के लिए जानना होगा, छब्बीस दिसंबर लास्ट डेट है, इस वेबसाइट पे जाके विजिट करके देख लीजिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं एस आर एम यूनिवर्सिटीज़, जो कि आपका काफ़ी फेमस है प्राइवेट सेक्टर में। S R M university Andhra Pradesh में स्थित है, ठीक है। और यहाँ पे आपके assistant professor की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। assistant professor, और उसके बाद जस्ट आपका पोस्टिंग होता है एसोसिएट में, फिर आपका प्रोफेसर बन जाते हैं, ठीक है। तो qualification देख लीजिए, पीएचडी चाहिए इन सीएससी यानी कि कंप्यूटर साइंस में, ठीक है। और यहाँ पे सी एस ई साथ में यहाँ पे बोल गया है, है आपका डिटेल में कि कंप्लीट होना चाहिए और थीसिस जो है सबमिट आपका होना चाहिए फ्रॉम यूजीसी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट, ठीक है। Candidate with a PhD and relevant experience are also welcome to attend the interview. और आपका यहाँ पे देख लेते हैं तो सैलरी वगैरह नहीं बताया गया है, ठीक है। डिटेल में अगर आपको जानना है तो नंबर है इनका, इनसे कांटेक्ट करके आप पता कर सकते हैं। बाकी वेन्यू की बात कर लेते हैं तो दिल्ली में होगा, ठीक है। और ये आपका आठ दिसंबर यानी कि सॉरी मिस हो गया, ये तो आज ही था ना, चलिए कोई बात नहीं, आगे देख लेते हैं। तो फिर हमारा Rajiv Gandhi memorial teachers training college और ये आपका यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट एमएड कॉलेज है आपका, तो फैकल्टी रिक्वायरमेंट है पीएचडी का, PhD and MEd degree with minimum 55%, ठीक है। पीएचडी एंड एमएड यहाँ पे दोनों होना चाहिए। आगे देख लेते हैं तो फिर यहाँ पे है आपका पीएचडी डिग्री इन एजुकेशन और यहाँ पे डिसिप्लिन दे दिया गया है, इसमें स्पेशलाइजेशन होना चाहिए ताकि आप बीएड और एमएड के बच्चों को पढ़ा सकें। फिर आपका टेन ईयर ऑफ एक्सपीरियंस चाहिए, ten year of professional experience होना चाहिए इस फील्ड में। आगे देख लेते हैं तो फिर आपका ये प्रिंसिपल के लिए था, यहाँ पे आपका professor के लिए बोला गया है कि एमएड होने चाहिए दो पोस्ट, ठीक है। पीजी एंड एमएड है तो आप professor के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पीएचडी डिग्री इन एजुकेशन ये भी अप्लाई कर सकते हैं। Any degree qualification prescribe by UGC state government norms, ठीक है। एंड प्रोफेशनल क्या है, professional experience in teachers education, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब एक केवल नहीं चाहिए, पीजी भी होना चाहिए, एमएड भी होना चाहिए, विथ आपका पीएचडी भी होना चाहिए और विथ आपका एक्सपीरियंस वगैरह है तभी लिया जाएगा, ठीक है। फिर है आपका assistant professor, और assistant professor में पीजी एंड एमएड होना चाहिए 55% के साथ, पीएचडी डिग्री होना चाहिए। एंड बोला गया है कि any other qualification experience UGC state government, ठीक है। और फिर आपका assistant professor है बीएड, और ये आपका perspective in education two post है, इसमें आपका मैथमेटिक्स के एक पोस्ट एंड फिर आपका साइंस से दो पोस्ट है, इंग्लिश से वन पोस्ट है, हिंदी से एक पोस्ट है, ज्योग्राफी से एक पोस्ट है। डिटेल में आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नंबर भी है, दिक्कत हो तो इस पर आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। आगे देख लेते हैं तो ये सब तो था हमारा पेपर कटिंग। अब देख लेते हैं नोटिफिकेशन। ये निफ्ट हटिया, ठीक है, सबको मालूम होगा निफ्ट हटिया रांची में है और ये एक बीटेक कॉलेज है। तो यहाँ पे आपकी देख लेते हैं तो वैकेंसीज आई हुई हैं, ठीक है। तो देख लीजिए आपका अमाउंट है सत्तावन हज़ार सात सौ और एक चौंसठ हज़ार नौ सौ रुपया, ठीक है।
अब qualification यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। तो ये आपका डिपार्टमेंट है electronics and computer engineering. Qualification में बीई या बीटेक किए होने चाहिए, ठीक है। साथ में आपका एमई या एमटेक भी होना चाहिए, ठीक है, मतलब बैचलर डिग्री इंजीनियरिंग में एंड मास्टर डिग्री भी होना चाहिए फर्स्ट क्लास के साथ। साथ में यहाँ पे डिजायरेबल पीएचडी बोला गया है, तो डिजायरेबल को ही लिया जाता है मैक्सिमम, और पीएचडी है। साथ में अगर गेट क्वालिफाई है, अच्छा रैंक है तो आपको ज़्यादा प्रेफर किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं तो एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन, इनमें से किसी फील्ड में आप स्पेशलाइजेशन किए हों, ठीक है, यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, बहुत सारा है आपका इंजीनियरिंग का डिपार्टमेंट। वैकेंसी मात्र तीन है, ठीक है। अप्लाई कैसे करना है तो यहाँ पे आप लोग पढ़ लेना है। बाकी लास्ट वगैरह डेट यहाँ पे देखिए, इंटरव्यू होगा, वॉक इन इंटरव्यू, और ये बोला गया है कि फोर्थ वीक ऑफ दिसंबर और फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी, ठीक है, इसी के बीच में होगा। एंड फॉर्म को पूरे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इलेवन मंथ का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, और मे बी आपको एक्सटेंड भी किया जाए आगे। आगे देख लेते हैं तो नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे आईआईटी आईएसएम, और यहाँ पे आपका परमानेंट जॉब है, ठीक है। लास्ट में ही बता रहा हूँ क्योंकि इसमें आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा एक्स्ट्रा, ठीक है, इस नोटिफिकेशन में पढ़ने के लिए। देख लेते हैं तो आईआईटी आईएसएम सबको जानते होंगे, 1926 में इसके एस्टेब्लिश हुआ था। और एडवर्टाइजमेंट देखिए, आपका जो डिपार्टमेंट है वो आ, इसमें डिफरेंट डिपार्टमेंट है, ह्यूमैनिटीज़ भी इसमें शामिल है, अप्लाइड जियोलॉजी है, अप्लाइड आपका जियोफिजिक्स है, देन है आपका chemical engineering, chemical and mechanical biology, फिर है आपका सिविल इंजीनियरिंग, देन है आपका कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग, फिर है आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, देन है आपका इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। आगे देख लेते हैं तो फिर है हमारा एनवायरमेंटल साइंस एंड इंजीनियरिंग, ठीक है। देन है हमारा यहाँ पे fuel minerals and metallurgical engineering, then है आपका ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंसेस, ठीक है, इसमें आपका बहुत सारा डिपार्टमेंट होता है ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंसेस में। फिर आपका यहाँ पे management studies and industrial engineering, then है आपका यहाँ पे मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग, फिर आपका mechanical engineering, then mining engineering, then आपका पेट्रोलियम इंजीनियरिंग एंड लास्ट है फिजिक्स का, ठीक है। तो टोटल सत्रह डिपार्टमेंट में वैकेंसीज है एटी टू, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है एटी टू, जिसमें एससी के लिए ट्वेंटी एट, एसटी के लिए फोर्टीन एंड ओबीसी एनसीएल के लिए फोर्टी रिजर्व करके रख दिया गया है, ठीक है। और देख लेते हैं तो यहाँ पे बोलिएगा जनरल का तो सीट ही नहीं दिख रहा है, ठीक है, जनरल का तो यहाँ पे सीट ही नहीं नजर आ रहा है, S T S C O B C N C L, बाकी सब का सीट कहाँ पे गया। तो नंबर ऑफ पोस्ट 82, ठीक है। तो यहाँ पे आता है हमारा 40 एंड 50, 50, 70 या 42 इसी में हो जाता है। जनरल का सीट भी नहीं है, देखिए अच्छे से गौर करके, तो जनरल का यहाँ पे सीट नहीं रखा गया है और बी सी टू के लिए भी सीट नहीं रिजर्व किया गया है, जबकि ई डब्ल्यू एस का भी यहाँ पे सीट का रिजर्व नहीं है। तो ये एक तरह से मतलब अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हम बोल सकते हैं, ठीक है। बाकी देख लेते हैं, तो यहाँ पे टोटल 82 सीट्स आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। और ये आपका परमानेंट है, ठीक है। यहाँ से अगर आप पढ़ते हैं तो आपको पता चल जाएगा, application are invited from S T S C and O B C N C L, ठीक है। और मतलब बैकलॉग वैकेंसी निकाला गया है एक तरह से, ठीक है। और under special requirement drive from Indian national for the post of assistant professor, associate professor and professor, तीनों लेवल पे वैकेंसीज आई हुई हैं, ठीक है। देख लेते हैं, तो यहाँ पे the candidate should have an established record of independent high quality research, ठीक है, दोनों होना चाहिए। बहुत आपका यहाँ पे बोल दिया गया है कि commitment to teach and reach for all faculty position, ठीक है। और आपको इसका फॉर्म ऑनलाइन फिलअप करना होगा, ठीक है। और ये प्रोसेस के थ्रू जाएगा आपका, लंबा थोड़ा सा चलेगा selection process. Minimum qualification and experience and pay and other information यहाँ पे दिया गया है, देख लेते हैं। तो हमारा है यहाँ पे कट ऑफ डेट फॉर आपका, ये मैं वर्ड जो है ना कुछ कुछ वर्ड फर्स्ट टाइम पे पढ़ रहा हूँ, ठीक है। तो रिकॉर्डिंग देख लेते हैं यहाँ पे हमारा advertisement will be closed date. तो देखिए यहाँ पे डेट काफ़ी ज़्यादा दिन तक एक्सटेंड है, मतलब 31 जनवरी 2025 काफ़ी लंबा डेट है, ठीक है। और इसी वीडियो में अगर देखते हैं काफ़ी लंबा हो जाएगा, हालांकि इसी वीडियो में आपको अप्लाई करके भी दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये आपका qualification है, देख लीजिएगा, ठीक है। हालांकि यहाँ पे जो मैक्सिमम फाइट होगा वो आपका ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंसेज के लिए फाइट होगा, क्योंकि वहाँ पे मैक्सिमम आपके कैंडिडेट हो जाते हैं। हालांकि फाइट सभी में होगा but humanities and social sciences में ज़्यादा होगा, ठीक है, क्योंकि उसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट आ जाते हैं और उसमें सबसे ज़्यादा कैंडिडेट पीएचडी करते हैं। एप्लीकेशन सबमिशन डेडलाइन देख लीजिए, तो यहाँ पे दे दिया गया है आपका डेडलाइन कब है, 31 जनवरी 2025। वहीं पे आपका जो स्ट्रक्चर रहेगा, पे स्ट्रक्चर, ये बोल दिया गया आपका लेवल 10 रहेगा, ठीक है। और बेसिक पे सत्तर हज़ार नौ सौ रुपया है, ठीक है। साथ में आपका जितना भी अलाउंसेस वगैरह रहेगा सब मिलेगा। एंड बोल दिया गया है कि in such case no completion level 11 and other, देखिए जो assistant professor बनेंगे ये आपका है assistant professor ग्रेड टू, ठीक है, ये आपका assistant professor ग्रेड वन और इनको मिलता है लेवल ट्वेल्व, ठीक है, यानी कि एक लाख पंद्रह सौ रुपये। और फिर आता है associate professor जो कि सेवन्थ पे कमीशन में थर्टींथ लेवल के अंतर्गत आते हैं और इनका जो सैलरी है एक लाख उनचालीस हज़ार छः सौ से स्टार्टिंग होता है, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका assistant professor, सॉरी ये professor है और लेवल फोर्टीन का ये जॉब है। इसमें आपका एक लाख उनसठ हज़ार एक सौ रुपया इनका स्टार्टिंग होता है और अदर अलाउंसेस वगैरह जोड़ जाड़ के तो फिर क्या बताएं, अढ़ाई लाख पार हो जाएगा, ठीक है। तो ये है आपका, यहाँ पे आप देख सकते हैं सबका दिया गया सैलरी डिटेल में। एंड यहाँ पे हाउस रेंट अलाउंसेस वगैरह भी सब कुछ दे दिया गया है, ठीक है, इंक्लूडिंग हाउस रेंट अलाउंसेस सब जोड़ जाड़ के। एंड टोटल आपका जो वो है including the forty percent employments contribution under N P S, ठीक है। तो न्यू पेंशन स्कीम भी इसमें आपका ऐड किया जाएगा। और आगे देख लेते हैं तो डी ए एच आर ए सब यहाँ पे मिलेगा आपको, ठीक है। सैलरी तो कमी नहीं होगा इसमें। एंड बोल दिया गया है कि आपका professional development allowances P D A three lakh, ठीक है, इन अ ईयर एंड ब्लॉक, बाकी आप लोग पढ़ लीजिएगा डिटेल में, ठीक है, ये है। और इसका फॉर्म ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है तो आपको आना है गूगल I I T I S M लिखना है और यहाँ पे आने के बाद आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे इनका करियर का सेक्शन देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है, कोई बात नहीं, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा, इसका होम पेज पे विजिट कीजिएगा, ठीक है। जैसे ही होम पेज पे आइएगा तो यहाँ पे आपको मेनू दिखेगा, मेनू पे क्लिक करना है और मेनू पर भी यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिलता है ना, कोई बात नहीं, सबसे लास्ट में आ जाइए देन, ठीक है, सबसे लास्ट एकदम एंड में। और एंड में आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे करियर का ऑप्शन, ठीक है, यहाँ पे देखते हैं करियर, इस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। देन आपको नॉन फैकल्टी में आना है, अरे भाई ऑन हो जाओ जल्दी, तो ये खुल रहा है, ठीक है, थोड़ा सा टाइम लग रहा है, हालांकि आईआईटी में बहुत फास्ट नेट चलेगा, यहाँ पे मेरा गांव पे बहुत धीरे चलता है नेट। हम्म, खुल गया। अब देख लेते हैं, तो यहाँ पे देखिए आपका ये आपको आ जाना है फैकल्टी पोजीशन पे, ठीक है, और इधर क्लिक here पे व्यू कीजिएगा। देन आपको यहाँ पे देखिए इसका डेट दिख रहा है, ये आपको पोजीशन दिख रहा है फैकल्टी, ठीक है। यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं एडवर्टाइजमेंट, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। apply online पे क्लिक कीजिएगा तो आपका फॉर्म अप्लाई के लिए ओपन हो जाएगा। देन यहाँ पे आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो यहाँ पे लिखा है new user click here to register. सबसे पहले यहाँ पे आके आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा, सब कुछ डाल लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद रजिस्टर कर लीजिएगा, फिर आपके मोबाइल पे ईमेल पे आ जाएगा, ठीक है, O T P and रजिस्ट्रेशन नंबर। देन आपको यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है, पासवर्ड डालना है जो आप यहाँ पे सेट कीजिएगा। फिर आपको सबमिट पे क्लिक करके लॉगिन करके फॉर्म को कंप्लीट करना है, ठीक है। एंड सारा कुछ अपलोड करके यह फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा। देन आपका ईमेल पे आ जाएगा एसएमएस, जितना भी फर्दर आपका प्रोसेस होगा उन सभी का, ठीक है। हालांकि मैं PDF वीडियो के एंड में कुछ टाइम के बाद अपलोड कर दूंगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन पे। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video, take care, bye.